दोस्तों करोना ने दुनिया भर में आज उक्सीजन की वैल्यू के बारे में लोगों को बता दिया है पर हम कितना समझे कितना नहीं यह तो वक्त ही बताएगा लेकिन दोस्तों फिर भी आज हम वो प्लांट्स यानि की वो पोदे लाएं हैं जो अपने घर और कमरों में लगा कर ज़्यादा मात्रा में उक्सीजन तो प्राप्त करेंगे ही और साथ के साथ जहरीली गैसों और प्लूशन को भी खतम कर सकते हैं तो बने रहे इस वीडियो के साथ हैलो दोस्तों मैं हूं लव संदूर आप देख रहे हैं लव मनेटर चैनल तो चलिए शुरू करते हैं नमबर दस वीपिंग फिग ये प्लांट यानि कि ये पोदा महरानी पिक्टोरिया के समय से ही काफी पसंद किया जाने वाला रूम प्लांट है जो आपको भरपूर अक्सीजन देता है नमबर नो ड्रेगन ट्री ड्रेगन ट्री को रेड एज ड्रेसीना के नाम से भी जाना जाता है रेड एज ड्रेसीना यह हमेशा हरा भरा रहने वाला पोदा है और यह भी बरपूर मात्रा में उक्सीजन देने वाला पोदा है जिसे अपने कमरे में भी रख सकते हैं नमबर आठ ब्रोड लेडी पाम इसे बैंबू पाम के नाम से भी जाना जाता है ये एक ऐसा रूम प्लांट यानि की कमरे में लगाई जाने वाला पोदा है जो क्लिनिंग प्रडक्ट्स में पाई जाने वाले अमोनिया को भी सोक लेता है नमबर साथ एलोविरा हमारी कीचन की खिड़की जा कीचन गार्डन का सबसे ज़्यादा काम का पोदा है इस से निकलने वाला जेल रसोई में जलने की मामली घटनाओं से लेकर ब्यूटि केर के तमाम कामों में इस्तमाल किया जाता है और इस पोदे की ताजा जेल को खाने से हमारे श्रीर के कई तरह के रोग भी दूर हो जाते है नमबर छे, स्पाइडर प्लांट इस प्लांट को रिबन प्लांट भी कहा जाता है इसकी उंचाई 60 cm जब 2 फिट तक होती है और ये पोदे 2 डिगरी सेल्सियस तक का ताबमान भी सैन कर सकते है हलांकि इसके लिए सबसे अच्छा ताबमान 18 डिगरी सैल्सियस से लेकर 32 डिगरी सैल्सियस तक होता है और इनकी पत्या भी नोन टोक्सिक होती है नमबर पाँच, चाइनिज एवर्ग्रीन ये लोगों के घरों में मिलने वाला सबसे आम पोदा है और धीरे धीरे बढ़ने वाला ये पोदा 18 से 27 डिगरी सैल्सियस के ताफमान के बीच यह अच्छी तरह रह सकता है और ये कम रोशनी में भी बढ़ते रहते हैं और इनकी उचाई तीन फिट तक होती है नमबर चार, गर्बेरा डेजी सबसे सुंदर होम प्लांट में से एक है जो की आम तोर पर सजावट के लिए इस्तमाल किये जाता है और यह पोदा रात को भी उक्सीजन देता है नमबर तीन, मनी प्लांट ये कमरों में और बहुत ही कम रोशनी में असानी से बढ़ने वाला मनी प्लांट भी तेजी से उक्सीजन बढ़ाता है लेकिन अपने इन ही गुण के बावजित मनी प्लांट बच्चों और पार्तु जानूरों के लिए जहरीले होते है नमबर दो, सनेक प्लांट दोस्तों ये पोदा रात को उक्सीजन देने के लिए भी जाना जाता है एक कमरे में एक पोदा एक शक्स के लिए प्रयाप्त माना जाता है इसलिए इसे भी अपने कमरों में या अपने घरों में जरूर दगाना चाहिए और यह पोदा भी कई तरह की जहरीली गैसों को सोक लेता है नमबर एक पर आता है अरेका पाम यह पोदा भी oxygen के मामले में अच्छा तो है ही साथ के साथ यह अपने आसपास हवा में मुझूद formaldehyde, giling, toluene और carbon monoxide जैसी जहरीली गैसों को भी सोक लेता है तो दोस्तो यह थे विग्यानिकों के सुजाए 10 plants जो oxygen तो देते ही हैं तो जैसे रिली गैसों और pollution को भी खतम करते हैं तो दोस्तो आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बोक्स में जरूर बिताईगा और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलियागा और घंटी बिटम को जूर दुबाईगा ताकि हम रुजाना आपके लिए इसी तरह नए नीए वीडियो लेकर आते रहें धन्यवाद दोस्तों जैहिंजै भारत बाइबाए